नमस्कार दोस्तों, the learner point में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों अपन करेंगे राजस्थान का इतिहास एवं कला संस्कृति कक्षा 10 की जो बुक है उसका मॉडल टेस्ट पेपर। इस टेस्ट पेपर में दोस्तों पाठ 1 और पाठ 2 से प्रश्न उठाए गए हैं और ये प्रश्न दोस्तों रहेंगे 100 एक से लेकर के 100 तक। और ये पेपर है दोस्तों, ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए समान रूप से उपयोगी है, चाहे RPSC grade second का फर्स्ट पेपर जीके वाला हो, चाहे Rpsc 2nd grade का फर्स्ट पेपर जीके वाला हो, या आरएएस हो, पटवार हो, ग्राम सेवक हो, राजस्थान की कोई सी भी भर्ती हो, उनके लिए इम्पोर्टेंट है। तो इन 100 प्रश्नों में से आप कितने सही कर पाते हैं कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। और इससे पहले दोस्तों आपको बता देता हूं, अगला ऐसा ही माडल पेपर नंबर 2 आएगा मंगलवार को। आज शुक्रवार है ना, मंगलवार को आएगा दोस्तों, वो भी आप जरूर देखना। उसमें दोस्तों प्रश्न रहेंगे 101 से लेकर के 200 तक, 101 से 200 तक। पाठ दोस्तों आप अगले वाले पढ़ लेना, राजस्थान अध्ययन कक्षा 10, अ, यानी तीसरा चौथा पाठ पढ़ने की कोशिश करना। 100 प्रश्न रहेंगे 101 से 200 तक। तो चलिए शुरू करते हैं अपन आज का ये मॉडल टेस्ट पेपर। इसी तरह से दोस्तों उल्टे चलेंगे अपन, 10वीं, 9वीं, 8वीं, 7वीं, छठी, तो जितने प्रश्न होंगे सारे के सारे प्रश्न निकाल दिए जाएंगे। तो देखिए, इससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लें। तो पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, राजपूताना शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग 1800 ईस्वी में किसने किया था? राजपूताना शब्द का प्रयोग 1800 ईस्वी में सबसे पहले किसने किया था? George Thomas, colonel James Tod, Thomas Hardy या वाल्टर स्कॉट? तो राइट आंसर हो जाएगा ए, जॉर्ज थॉमस। तो बीकानेर और नागौर का क्षेत्र प्राचीन काल में क्या कहलाता था? तो जांगल देश कहलाता था। अब आपको कमेंट बॉक्स में तीन चीजें बतानी है कि सूरसेन कौन सा क्षेत्र कहलाता था, मरुवार कौन सा क्षेत्र कहलाता था और धानो प्रदेश कौन सा क्षेत्र कहलाता था। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर यह रहा, 1870 ईस्वी में किसने सर्वप्रथम जयपुर और इंद्रगढ़ से पत्थर से बनी पूर्व पाषाण कालीन हस्तकुठार खोज निकाली? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, ये बहुत अच्छा। 1870 ईस्वी में किसने सर्वप्रथम जयपुर और इंद्रगढ़ से पत्थर से बनी पूर्व पाषाणकालीन हस्तकुठार खोज निकाली? सेंटनकार, बी आल्चिन, हेकेट या जेम्स टॉड? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हेकेट महोदय ने, हेकेट महोदय ने। अगला प्रश्न, जालोर से पूर्व पाषाण काल के उपकरण की खोज का श्रेय है किसे जाता है? जालोर से पूर्व पाषाण काल की खोज का श्रेय किसे जाता है? ये तीन ऑप्शन दोस्तों नीचे वाले पेज पर आ गए। वीरेंद्रनाथ मिश्र, हरीशचंद्र मिश्र, सेंटनकार या बी ऑलचिन। तो जालोर से पूर्व पाषाण काल के उपकरण की खोज का श्रेय किसे जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों द बी ऑलचिन को। अगला प्रश्न, राजस्थान में धातु काल से संबंधित कौन सा स्थान असुमेलित है? असुमेलित बताना है आपको। राजस्थान में धातु काल से संबंधित कौन सा स्थान असुमेलित है? पिंड पिंडालिया चित्तौड़गढ़, चित्तौड़, कुराड़ा नागौर, कोल महोली सवाईमाधोपुर, साबणिया व पुंगल जैसलमेर। तो देखिए दोस्तों पिंड पिंडालिया चित्तौड़ बिल्कुल सही है, कुराड़ा नागौर, कुराड़ा शब्द असल नागौर में पड़ता है, सही है। कोल मोहली सवाई माधोपुर बिल्कुल सही है। साबणिया व पुगल ये जैसलमेर नहीं दोस्तों, ये बीकानेर है। क्या है? बीकानेर। तो द राइट आंसर हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न, निम्न में से किसे लोहे सामग्री की प्रचुरता के कारण प्राचीन राजस्थान का टाटा नगर की संज्ञा दी गई है? तो बताइए, निम्न में से किसे लोहे सामग्री प्रचुरता के कारण राजस्थान का टाटा नगर की संज्ञा दी गई है? तो रेड को दी गई है दोस्तों, रेड रॉन्ग। अगला प्रश्न, सर्वप्रथम उन्नीस सौ बावन में कालीबंगा की खोज किसने की? सर्वप्रथम उन्नीस सौ बावन में कालीबंगा की खोज किसने की? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अमलानंद घोष ने की थी। अगला प्रश्न, उत्खनन में कालीबंगा सभ्यता के कितने स्तर सामने आए हैं? उत्खनन में कालीबंगा सभ्यता के कितने स्तर सामने आए हैं? दो स्तर, पांच स्तर, सात स्तर, नौ स्तर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पांच स्तर। अगला प्रश्न, किस सभ्यता का दूसरा नाम ताम्रवती नगरी भी है? किस सभ्यता का दूसरा नाम ताम्रवती नगरी भी है? गिलुंड, आहाड़, बागोर या गणेश्वर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित थी? बागोर सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित थी? बनास, कोठारी, कांतली या आयड़।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कोठारी नदी के किनारे। बागोर सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित थी? तो कोठारी। अगला प्रश्न, भारत में ताम्र सभ्यताओं की जननी किसे माना जाता है? भारत में ताम्र सभ्यताओं की जननी किसे माना जाता है? गिलुंड, भीनमाल, सुनारी या गणेश्वर? तो भारत में ताम्र सभ्यताओं की जननी किसे माना जाता है? तो गणेश्वर सभ्यता को। फिर है, किस सभ्यता से एक रोमन एम्फोरा यानी सुरापात्र व एक यूनानी सुराही मिली है? किस सभ्यता से एक रोमन एम्फोरा सुरापात्र व एक यूनानी सुराही मिली है? ईशवाल, भीनमाल, पेराठ या नोहे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, भीनमाल। अगला प्रश्न, बरोर नामक सभ्यता कहाँ स्थित है? बरोर नामक सभ्यता कहाँ स्थित है? बीकानेर, हनुमानगढ़, गंगानगर या जालोर? तो बरोर नामक सभ्यता स्थल कहाँ स्थित है? तो गंगानगर। अगला प्रश्न, चंदबरदाई के अनुसार मुनि वशिष्ठ द्वारा अग्निकुंड से किसकी उत्पत्ति नहीं हुई? तो बताइए, चंदबरदाई के अनुसार मुनि वशिष्ठ द्वारा अग्निकुंड से किसकी उत्पत्ति नहीं हुई? परमार, चालुक्य, चौहान या पांड्य? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पांड्य। अगला प्रश्न, राजपूतों को हुणों की संतान किसने बताया? राजपूतों को हुणों की संतान किसने बताया? Colonel James Tod, doctor Kanungo, V A Smith, doctor D R Bhandarkar. तो राजपूतों को हुणों की संतान वी एस स्मिथ ने बताया था। किसने? वी एस स्मिथ ने। फिर है, गुहिल के बाद मेवाड़ का प्रतापी शासक कौन हुआ? गुहिल के बाद मेवाड़ का प्रतापी शासक कौन हुआ? जैत्र सिंह, राणा हमीर, राणा कुंभा, बप्पा रावल। तो गुहिल के बाद मेवाड़ का प्रतापी शासक कौन हुआ? तो बप्पा रावल हुआ। कौन हुआ? बप्पा रावल। अगला प्रश्न, सीवी वैद्य ने किसकी तुलना चार्ल्स मार्टेल से की है? सीवी वैद्य ने किसकी तुलना चार्ल्स मार्टेल से की है? महाराणा कुंभा, महाराणा सांगा, महाराणा प्रताप, बप्पा रावल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बप्पा रावल की। अगला प्रश्न, बुताला का युद्ध दिल्ली के गुलाम वंश के सुल्तान।
अगला प्रश्न, भूताला का युद्ध। भूताला का युद्ध दोस्तों जो कि 1227 में हुआ था, इसमें दिल्ली का सुल्तान इल्तुतमिश, गुलाम वंश का था इल्तुतमिश, ये पराजित हो गया था। इसको पराजित किया किसने था? तो बताइए, महाराणा लाखा, राणा उदय सिंह, जैत्र सिंह, राणा हमीर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जैत्र सिंह। और ये भूताला नामक स्थान आपसे पूछ ले कहां पड़ता है? उदयपुर में। गिरुआ उदयपुर में पड़ता है दोस्तों भूताला नामक स्थान। अगला, जय सिंह सूरी के ग्रंथ हमीर मद मर्दन में किसे हमीर कहा गया है? जय सिंह सूरी के ग्रंथ हमीर मद मर्दन में किसे हमीर कहा गया है? रतन सिंह, बप्पा रावल, जैत्र सिंह या इल्तुतमिश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा द इल्तुतमिश। अगला प्रश्न, मेवाड़ का उदारक किसे कहा जाता है? मेवाड़ का उदारक किसे कहा जाता है? राणा प्रताप, महाराणा कुंभा, राणा हमीर, राणा सांगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेवाड़ का उदारक किसे कहा जाता है? तो राणा हमीर को कहा जाता है मेवाड़ का उदारक। अगला प्रश्न, विषम घाटी पंचानन की संज्ञा किसे दी गई है? विषम घाटी पंचानन की संज्ञा किसे दी गई है? महाराणा प्रताप, राव मालदेव, राणा हमीर, राव चंद्रसेन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राणा हमीर को। अगला प्रश्न, किसे राजस्थान का भीष्म पितामह कहा जाता है? किसे राजस्थान का भीष्म पितामह कहा जाता है? राणा लाखा, राणा चूड़ा, महाराणा मोकल, महाराणा अमर सिंह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राणा चूड़ा को कहा जाता है भीष्म पितामह। अगला प्रश्न, कविराज श्यामलदास ने मेवाड़ के कुल चौरासी दुर्गों में से कितने दुर्गों का निर्माता महाराणा कुंभा को बताया? कविराज श्यामलदास ने कुल चौरासी दुर्गों में से कितने दुर्गों का निर्माता महाराणा कुंभा को बताया है? तियालीस, पचास, तेईस या बत्तीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बत्तीस दुर्गों। बत्तीस दुर्गों का निर्माता दोस्तों कुंभा को बताया गया है। और मेवाड़ में चौरासी दुर्गों में से बत्तीस का निर्माण कुंभा ने करवाया था। यह कथन है कविराज श्यामलदास का। अगला प्रश्न 26 नंबर, एकलिंग महात्म्य की रचना किसने की? एकलिंग महात्म्य की रचना किसने की? महाराणा कुंभा, कान्हा व्यास, मुनि सुंदर सूरी या नाथा। तो देखिए दोस्तों, एकलिंग महात्म्य की रचना किसने की? कान्हा व्यास ने की। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, महाराजा धीराज महाराजा धीराज, राव राय, दान गुरु, परम गुरु, हाल गुरु, हिंदू सुल्तान आदि उपाधियां किसकी थी? महाराणा कुंभा, महाराणा सांगा, महाराणा प्रताप या बप्पा रावल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों महाराणा कुंभा की है ये सारी उपाधियां। महाराजा धीराज, राव राय, दान गुरु, परम गुरु, हाल गुरु, हिंदू सुल्तान, ये सारी की सारी उपाधियां महाराणा कुंभा की है। अगला प्रश्न, इतिहास में हिंदू पथ के नाम से किसे जाना जाता है? इतिहास में हिंदू पथ के नाम से किसे जाना जाता है? राणा उदय सिंह, महाराणा मोकल, महाराणा सांगा, राणा अमर सिंह। तो इतिहास में हिंदू पथ के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों महाराणा सांगा को इतिहास में हिंदू पथ के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न, उदय सिंह ने उदयपुर नगर कब बसाकर उसे अपनी राजधानी बनाया? उदय सिंह ने उदयपुर नगर बसाकर कब बसाकर उसे अपनी राजधानी बनाया? 1555 ईस्वी, पंद्रह सौ उनसठ, पंद्रह सौ साठ या पंद्रह सौ बासठ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ उनसठ। अगला प्रश्न, जयमल व फत्ता किसके सेनानायक थे? जयमल व फत्ता किसके सेनानायक थे? महाराणा सांगा, महाराणा कुंभा, राणा उदय सिंह या महाराणा राज सिंह। तो जयमल व फत्ता किसके सेनानायक थे? राणा उदय सिंह के। अगला प्रश्न, हल्दीघाटी युद्ध के समय महाराणा प्रताप की सेना के हरावल दस्ते का नेतृत्व कौन कर रहा था? हल्दीघाटी युद्ध के समय महाराणा प्रताप की सेना के हरावल दस्ते का नेतृत्व कौन कर रहा था? हकीम खां सूर, हसन खां मेवाती, जगन्नाथ कछवा, शाहबाज खां। तो देखिए दोस्तों, हल्दीघाटी के युद्ध के समय महाराणा प्रताप की सेना के हरावल दस्ते का नेतृत्व कर रहा था हकीम खां सूर। कौन? हकीम खां सूर। अगला प्रश्न, अमर सिंह व मुगलों के मध्य मेवाड़ मुगल संधि कब हुई?
अमर सिंह व मुगलों के मध्य मेवाड़ मुगल संधि कब हुई? 1614, 1615 ईस्वी, 1616 ईस्वी, 1617 ईस्वी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अमर सिंह व मुगलों के मध्य मेवाड़ मुगल संधि कब हुई? 1615 ईस्वी में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। मेवाड़ मुगल संधि के पश्चात मेवाड़ के किस शासक ने चित्तौड़ दुर्ग की मरम्मत के कार्य को पूरा करने का निश्चय किया? मेवाड़ मुगल संधि के पश्चात मेवाड़ के किस शासक ने चित्तौड़ दुर्ग की मरम्मत के कार्य को पूरा करने का निश्चय किया? क्योंकि दोस्तों इस संधि में यह भी
शाम के पाँच बजे।
शर्त रखी गई थी कि चित्तौड़ दुर्ग का दुर्ग की मरम्मत नहीं करवाई जाएगी। तो ऐसा कौन सा शासक था जिसने मरम्मत कार्य को पूरा करने का निश्चय किया? महाराणा राज सिंह, महाराणा रतन सिंह, महाराणा उदय सिंह या राव मालदेव? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराणा राज सिंह। अगला प्रश्न, राजसमंद झील का निर्माण किसने करवाया? राजसमंद झील का निर्माण किसने करवाया? महाराणा उदय सिंह, राणा लाखा, महाराणा राज सिंह, राव राय सिंह। तो राजसमंद झील का निर्माण किसने करवाया? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों महाराणा राज सिंह। अगला प्रश्न, राज प्रशस्ति शिलालेख की रचना रणछोड़ भट्ट ने किस भाषा में की? राज प्रशस्ति शिलालेख की रचना रणछोड़ भट्ट ने किस भाषा में की? प्राकृत, संस्कृत, मागधी या शौरसेन? तो बताइए दोस्तों, राज प्रशस्ति 26 या 25 शिलालेख ये रणछोड़ भट्ट तेलंग, भाषा थी संस्कृत। अगला प्रश्न, जोधपुर के राठौड़ों का आदि पुरुष किसे कहा जाता है? जोधपुर के राठौड़ों का आदि पुरुष किसे कहा जाता है? भलराव, राव चूड़ा, राव सीहा या राव जोधा? तो जोधपुर के राठौड़ों का आदि पुरुष किसे कहा जाता है? तो राव सिंहा को कहा जाता है दोस्तों जोधपुर के राठौड़ों का आदि पुरुष। अगला प्रश्न, चांद बावड़ी जोधपुर, चांद बावड़ी जोधपुर की निर्माता चांद कंवर किस शासक की पत्नी थी? बताइए। चांद बावड़ी जो कि जोधपुर में पड़ती है दोस्तों, की निर्माता चांद कंवर थी, ये किस शासक की पत्नी थी? राव चूड़ा, राव मालदेव, राव चंद्रसेन, राव जोधा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राव चूड़ा की पत्नी थी ये चांद कंवर।
अगला प्रश्न, अभी तक दोस्तों आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि दोस्तों ये ऐसे प्रश्न आपको कहीं नहीं मिलेंगे। REET में भी दोस्तों मैंने बहुत बनाए थे एसएसटी के आपके लिए प्रश्न, एहसान तो मानते हो कि नहीं मानते पता नहीं, बाकी बहुत मेहनत की थी और <clears throat> अब भी दोस्तों ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे प्रश्न। तो देखिए 38 नंबर क्वेश्चन ये है, राव जोधा ने जोधपुर नगर की स्थापना कब की और इसे अपनी राजधानी बनाया? राव जोधा ने जोधपुर नगर की स्थापना कब की, वह इसे अपनी राजधानी बनाया? तेरह सौ उनसठ ईस्वी, चौदह सौ इकसठ ईस्वी, चौदह सौ उनसठ ईस्वी, पंद्रह सौ बासठ ईस्वी। तो चौदह सौ उनसठ ईस्वी। अगला प्रश्न, डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किसे जोधपुर का प्रथम प्रतापी शासक कहा है? डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किसे जोधपुर का प्रथम प्रतापी शासक कहा है? राव सिंहा, राव मालदेव, राव रणमल, राव जोधा। तो इसका राइट आंसर हो जाए the Rao Jodha. Doctor Gauri Shankar Hirachand Ojha ने किसे जोधपुर का प्रथम प्रतापी शासक कहा है? तो राव जोधा को कहा है। अगला प्रश्न, किसने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की ओर से भाग लिया था? किसने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की ओर से भाग लिया था? तो राव जोधा, राव मालदेव, राव रणमल, राव बीका। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राव मालदेव। अगला प्रश्न, जेता और कुंपा किसके सेनापति थे? जेता और कुंपा किसके सेनापति थे? राव चंद्रसेन, राव राय सिंह, अजय राज या राव मालदेव? तो राव मालदेव के सेनापति थे। अगला प्रश्न, मारवाड़ का प्रताप किसे कहा जाता है? मारवाड़ का प्रताप किसे कहा जाता है? राव मालदेव, राव बीका, राव चंद्रसेन, सवाई मानसिंह। मारवाड़ का प्रताप किसे कहा जाता है? तो मारवाड़ का प्रताप कहा जाता है दोस्तों राव चंद्रसेन को। प्रताप का अग्रगामी भी बोलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, मुहेणोत नैणसी किस शासक का मंत्री था? या मुहेणोत नैणसी किस शासक के दरबार की शोभा बढ़ाता था? ऑप्शन है राव जोधा, राव कल्याणमल, जसवंत सिंह या सवाई जय सिंह। तो मुहेणोत नैणसी किसके दरबार की शोभा बढ़ाता था? तो जसवंत सिंह के दरबार में था दोस्तों मुहेणोत नैणसी।
तो अपने चैनल को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर किया करें आप। वीडियो के नीचे शेयर का ऑप्शन आता है और जितने भी telegram ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं अपने दोस्तों को शेयर जरूर किया करें और लाइक भी किया करें वीडियो को, यहाँ लाइक का ऑप्शन आता है वहाँ से। अगला प्रश्न, किस शासक ने देशनोक में करणी माता के मूल मंदिर का निर्माण करवाया? किस शासक ने देशनोक में करणी माता के मूल मंदिर का निर्माण करवाया? राय सिंह, लूण कर्ण, राव जेतसी, राव बीका। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राव बीका ने। अगला प्रश्न, कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? राव बीका, राव राय सिंह, राव जोधा, राव लूणकर्ण। तो कलयुग का कर्ण कहा जाता है दोस्तों राव लूणकर्ण को कलयुग का कर्ण कहते हैं। अगला प्रश्न, राव राय सिंह किस उपाधि के साथ बीकानेर का शासक बना? राव राय सिंह किस उपाधि के साथ बीकानेर का शासक बना? महाराज, महाराजाधिराज, आदिराज या ब्रजराज? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराजाधिराज। अगला प्रश्न, मुंशी देवी प्रसाद ने किसे राजपुताना का कर्ण कहा है? मुंशी देवी प्रसाद ने किसे राजपुताना का कर्ण कहा है? राव कर्ण सिंह को, राव बीका को, राव राय सिंह को या राव जोधा को? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मुंशी देवी प्रसाद ने किसे राजपुताना का कर्ण कहा है? तो राव राय सिंह को कहा है। अगला प्रश्न 48 नंबर, शुक सप्तति, शुक सप्तति नामक ग्रंथ में किसे जांगलधर बादशाह कहा गया है? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, बहुत अच्छा प्रश्न है, डीप प्रश्न है ये। शुक सप्तति नामक ग्रंथ में किसे राज, किसे जांगलधर बादशाह कहा गया है? राव बीका, विग्रहराज चतुर्थ, राव कल्याणमल, राव कर्ण सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों राव कर्ण। वराह मंदिर का निर्माण किसने करवाया? पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण किसने करवाया? अजयराज ने, अर्णोराज ने, पृथ्वीराज तृतीय, विग्रहराज चतुर्थ। तो पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण अर्णोराज ने करवाया दोस्तों, अर्णोराज।
अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। देवबोध और धर्मबोध किस शासक के समय के प्रकांड विद्वान थे? देवबोध और धर्मबोध किस शासक के समय के प्रकांड विद्वान थे? वासुदेव चौहान, अर्णोराज, विग्रहराज चतुर्थ, पृथ्वीराज चौहान। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से आप बताइए। तो अर्णोराज। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। तोमरों को पराजित कर दिल्ली पर अधिकार करने वाला पहला चौहान शासक कौन था? तोमरों को पराजित कर दिल्ली पर अधिकार करने वाला पहला चौहान शासक कौन था? गोविंद तृतीय, अजयराज, विग्रहराज चतुर्थ, पृथ्वीराज चौहान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विग्रहराज चतुर्थ। अगला प्रश्न, जयानक जयानक भट्ट ने किसे कवि बांधव की उपाधि दी थी? जयानक भट्ट ने किसे कवि बांधव की उपाधि दी थी? वासुदेव चौहान, पृथ्वीराज चौहान, अर्णोराज, विग्रहराज चतुर्थ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कवि बांधव की उपाधि जयानक भट्ट ने विग्रहराज चतुर्थ को दी थी। अगला प्रश्न, ललित विग्रहराज नाटक की रचना किसने की? ललित विग्रहराज नामक नाटक की रचना किसने की? जयानक भट्ट, सोमदेव, अल्लट, चंदबरदाई। तो ललित विग्रहराज नाटक की रचना किसने की? इसका राइट आंसर हो जाएगा सोमदेव। अगला प्रश्न, निम्न में से किस शासक ने बीसलपुर बसाकर वहां बीसलपुर झील बनवाई? विग्रहराज चतुर्थ, पृथ्वीराज तृतीय, अजयराज या अर्णोराज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विग्रहराज चतुर्थ। अगला प्रश्न, पृथ्वीराज तृतीय कितनी आयु में शासक बने? पृथ्वीराज तृतीय कितनी आयु में शासक बने? दस वर्ष, ग्यारह वर्ष, बारह वर्ष, सोलह वर्ष। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह वर्ष की आयु में। अगला प्रश्न, आला व उद्दा आला व उद्दल किस शासक के वीर सेनापति थे? पृथ्वीराज तृतीय, विग्रहराज चतुर्थ, गोविंदराज, परमर्दी देव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा परमर्दी देव। तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ? ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे, ग्यारह सौ तिरानवे, ग्यारह सौ छियानवे। तो तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। कब? ग्यारह सौ बानवे। अगला प्रश्न, किस शासक के समय स्पादलक्ष का स्वर्णकाल कहलाता है? किस शासक का समय स्पादलक्ष का स्वर्णकाल कहलाता है? पृथ्वीराज तृतीय, गोविंदराज, अजयराज, विग्रहराज चतुर्थ। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा विग्रहराज चतुर्थ। फिर है रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? गोविंदराज, हमीरदेव चौहान, वासुदेव चौहान, चिंतामणि भट्ट। तो रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक था गोविंदराज। अगला प्रश्न, रणमल व रतिपाल किसके सेनापति थे? अलाउद्दीन खिलजी, हमीरदेव चौहान, वीर नारायण पंवार, इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ this. तो हमीरदेव चौहान के सेनापति थे दोस्तों रणमल और रतिपाल। <clears throat> इन्होंने दोस्तों धोखा दिया था हमीरदेव चौहान को। अगला प्रश्न, हमीर हट नामक ग्रंथ की रचना किसने की? हमीर हट नामक ग्रंथ की रचना किसने की? जोधराज, चंद्रशेखर, नयन चंद्र सूरी, महाराणा हमीर। तो हमीर हट नामक ग्रंथ की रचना किसने की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नयन चंद्रशेखर ने। हमीर महाकाव्य की रचना की थी दोस्तों नयन चंद्र सूरी ने। अगला प्रश्न, और ये हमीर हट है, इसकी रचना की थी चंद्रशेखर ने, ध्यान रखना, ठीक है। अगला प्रश्न, जालोर के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? जालोर के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? कीर्तिपाल, दूल्हे राय, कानड़देव या जयपाल। तो जालोर के चौहान वंश का संस्थापक था कीर्तिपाल। अगला प्रश्न, अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर के शक्तिशाली किस अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर के शक्तिशाली किले शिवाना पर अधिकार करके उसका नाम क्या रखा था? अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर के शक्तिशाली किले शिवाना पर अधिकार करके उसका नाम क्या रखा था? खेराबाद, जलालाबाद, मोमिनाबाद या खिजराबाद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा खेराबाद। क्या रखा था? खेराबाद। अगला प्रश्न, अलाउद्दीन खिलजी ने खिजराबाद का प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया? दैया, सरदार बीका, कमालुद्दीन गुर्ग, खिजर खां, मलिक अंबर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कमालुद्दीन गुर्ग। अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर जीतकर उसका नाम क्या रखा?
खैराबाद, मोमिनाबाद, जलालाबाद या धनदेश। तो छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जलालाबाद। अगला प्रश्न, आमेर के कछवाहा वंश के शासकों की प्रथम राजधानी कहाँ थी? आमेर, दौसा, मांड प्रदेश या मंडोर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आमेर के कछवाहा वंश के शासकों की प्रथम राजधानी दौसा। अगला प्रश्न, कछवाहा प्रारंभ में किन शासकों के सामंत थे? परमार शासक, प्रतिहार शासक, चौहान शासक, राजपूत शासक। तो देखिए दोस्तों कछवाहा प्रारंभ में चौहानों के सामंत थे। अगला प्रश्न, मुगल अधीनता स्वीकार करने वाला पहला राजपूत शासक कौन था? मुगल अधीनता स्वीकार करने वाला पहला राजपूत शासक कौन था? भगवान दास, मान सिंह, सवाई जय सिंह या भारमल। तो भारमल था दोस्तों, भारमल। अगला प्रश्न, मानबाई किसकी पुत्री थी जिसका विवाह जहांगीर के साथ किया गया? मानबाई किसकी पुत्री थी जिसका विवाह जहांगीर के साथ किया गया? भारमल, भगवान दास, मान सिंह या सवाई जय सिंह। तो मानबाई किसकी पुत्री थी जिसका विवाह जहांगीर के साथ किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भगवान दास की। अगला प्रश्न, मान सिंह को किसने फरजंद की उपाधि दी? मान सिंह को किसने फरजंद की उपाधि दी? हुमायूं, अकबर, शाहजहां या औरंगजेब। तो मान सिंह को किसने फरजंद की उपाधि दी? इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर। अगला प्रश्न, रानी कनकावती किस शासक की पत्नी थी जिसने अपने पुत्र जगत सिंह की स्मृति में जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण करवाया था? रानी कनकावती किस शासक की पत्नी थी जिसने अपने पुत्र जगत सिंह की स्मृति में जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण करवाया था? सवाई जय सिंह, मिर्जा राजा जय सिंह, भगवान दास या मान सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मान सिंह। अगला प्रश्न, औरंगजेब ने किसकी सैनिक योग्यता व कूटनीति से प्रभावित होकर दक्षिण में मराठों के विरुद्ध भेजा था? औरंगजेब ने किसकी सैनिक योग्यता व कूटनीति से प्रभावित होकर उसे दक्षिण में मराठों के विरुद्ध भेजा था? सवाई जय सिंह, मान सिंह, भारमल या मिर्जा राजा जय सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मिर्जा राजा जय सिंह। फिर है शिवाजी व जय सिंह के मध्य पुरंदर की संधि कब हुई? बहुत अच्छा प्रश्न है। शिवाजी व जय सिंह के मध्य पुरंदर की संधि कब हुई? सोलह सौ बासठ ईस्वी, सोलह सौ चौसठ ईस्वी, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी, सोलह सौ छियासठ ईस्वी। तो शिवाजी व जय सिंह के मध्य पुरंदर की संधि कब हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा सोलह सौ पैंसठ। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध कवि बिहारी किस शासक के दरबार में थे? प्रसिद्ध कवि बिहारी किस शासक के दरबार में थे? भगवान दास, मिर्जा राजा जय सिंह, राजा राम, सवाई जय सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मिर्जा राजा जय सिंह। अगला प्रश्न, निम्न में से किस शासक ने सात मुगल शासकों का शासनकाल देखा था? मान सिंह, मिर्जा राजा जय सिंह, सवाई जय सिंह या जगत सिंह? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सवाई जय सिंह। अगला प्रश्न, निम्न में से किस स्थान पर जय सिंह ने वेधशाला नहीं बनवाई? देखिए दोस्तों, पांच जगह वेधशाला बनाई थी, ध्यान रखना। उसमें से आगरा में नहीं बनवाई, जयपुर में बनवाई थी, मथुरा में बनवाई थी, उज्जैन में बनवाई थी, दिल्ली में बनवाई थी, बनारस में बनवाई थी। आगरा में नहीं बनवाई थी। अगला प्रश्न, सवाई जयसिंह द्वारा निर्मित सबसे बड़ी वेधशाला कहाँ स्थित है? जयपुर, दिल्ली, उज्जैन या बनारस? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जयपुर में। अगला क्वेश्चन, पहला राजपूत हिंदू शासक कौन था जिसने सती प्रथा की रोकथाम हेतु प्रयास किए तथा विधवा विवाह को मान्यता प्रदान करने हेतु नियम बनाए? पहला राजपूत शासक कौन था जिसने सती प्रथा को रोकने हेतु प्रयास किए और विधवा विवाह को मान्यता प्रदान करने हेतु नियम बनाए? बदन सिंह, मिर्जा राजा जय सिंह, सवाई जय सिंह, महाराजा सूरजमल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सवाई जय सिंह। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा किला ढाई साके के लिए प्रसिद्ध है? निम्न में से कौन सा किला ढाई साके के लिए प्रसिद्ध है? दावा करता हूं दोस्तों कोई सा भी आप एग्जाम देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो आपके सामने अभी स्क्रीन पर चल रहे हैं। निम्न में से कौन सा किला ढाई साके हेतु प्रसिद्ध है? रणथंभौर, चित्तौड़गढ़, मेहरानगढ़ या सोनारगढ़? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों द सोनारगढ़ किला। ये जैसलमेर में पड़ता है दोस्तों, जैसलमेर ढाई साके के लिए प्रसिद्ध। अगला प्रश्न, भाटी वंश का अंतिम शासक कौन था? भाटी वंश का अंतिम शासक कौन था? हरराय भाटी, मूलराज, रावल दूदा, लूणकरण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हरराय भाटी। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, भरतपुर के स्वतंत्र जाट राज्य का संस्थापक कौन था? भरतपुर के स्वतंत्र जाट राज्य का संस्थापक कौन था? बदन सिंह, चूड़ामन, राजाराम, महाराजा सूरजमल।
तो भरतपुर के स्वतंत्र जाट राज्य का संस्थापक कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा चूड़ामन। अगला प्रश्न, बदन सिंह को किसने ब्रजराज की उपाधि दी थी? बदन सिंह को किसने ब्रजराज की उपाधि दी थी? औरंगजेब, अकबर, जय सिंह या मान सिंह? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जय सिंह ने। अगला प्रश्न, करौली के यादव वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई? करौली के यादव वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई? कीर्तिपाल, विजयपाल, गोविंदराज या गोपाल पाल? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों विजयपाल। अगला प्रश्न, करौली में मदन मोहन मंदिर का निर्माण किसने करवाया? करौली में मदन मोहन मंदिर का निर्माण किसने करवाया? विजयपाल, हरबख्शपाल, मदनपाल, गोपाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों गोपाल ने, गोपाल पाल ने। अगला प्रश्न, आबू के परमार वंश का संस्थापक कौन था? आबू के परमार वंश का संस्थापक कौन था? धूमराज या धूमिलराज, उत्पल राज, विक्रमदेव, धारा वर्ष। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों धूमराज। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, निम्न में से किसने आबू के देलवाड़ा गांव में लुवणसाई नामक नेमिनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था? धारावर्ष, तेजपाल, विक्रमदेव, धूमराज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों तेजपाल ने। आबू के देलवाड़ा गांव में लुवणसाई नामक नेमिनाथ मंदिर का निर्माण तेजपाल ने करवाया था, याद रखना। अगला प्रश्न, हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता मेवाड़ के किस शासक ने की? 17 जुलाई 1734। हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता मेवाड़ के किस शासक ने की? राज सिंह, सवाई जय सिंह, तख्त सिंह, जगत सिंह द्वितीय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जगत सिंह द्वितीय। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर यह रहा, कृष्णा कुमारी मेवाड़ के किस शासक की पुत्री थी? कृष्णा कुमारी मेवाड़ के किस शासक की पुत्री थी? कृष्णा कुमारी विवाद। तो सवाई जय सिंह प्रथम, भीम सिंह, राज सिंह, जगत सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों भीम सिंह की बेटी थी कृष्णा कुमारी। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर यह रहा, किस लोक देवता की ऊंटों के देवता के रूप में पूजा की जाती है? तेजाजी, पाबूजी, देवनारायण जी, मल्ली नाथ जी। तो किस देवता की ऊंटों के देवता के रूप में पूजा की जाती है? तो पाबूजी की। अगला प्रश्न, मल्लीनाथ जी किसके शिष्य थे? मल्लीनाथ जी किसके शिष्य थे? उगमसी भाटी, गोरखनाथ, हीरानंद, जसनाथ जी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उगमसी भाटी के शिष्य थे मल्लीनाथ जी। अगला प्रश्न, कामड़िया पंथ की स्थापना किसने की? मेहाजी मांगलिया, हड़बू जी, रामदेव जी, संत पीपा। तो कामड़िया पंथ की स्थापना रामदेव जी ने की थी। सांप्रदायिक सद्भावना वाले देवता रामदेव जी कहलाते हैं। रामदेव जी पांच पीरों में शामिल है। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, निम्न में से कौन सा राव चूड़ा के समकालिक थे? निम्न में से कौन राव चूड़ा के समकालिक थे? मेहाजी मांगलिया, मल्लीनाथ जी, हड़बू जी, जाम्भो जी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मेहाजी मांगलिया। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन राव जोधा के समकालिक थे? धन्ना जी, जाम्भो जी, हड़बू जी, पाबू जी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हड़बू जी। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा, चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में कौन प्रसिद्ध है? बहुत अच्छा प्रश्न है। चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में कौन प्रसिद्ध है? धन्ना जी, पिंपा जी, जसनाथ जी या कल्ला जी। तो कल्ला जी राठौड़ फेमस है दोस्तों, चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में जाने जाते हैं। राजस्थान में धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश करने का श्रेय किसे दिया जाता है? राजस्थान में धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश करने का श्रेय किसे दिया जाता है? धन्ना जी, मीराबाई, संत हरिदास, दादू दयाल। इसका राइट आंसर हो जाएगा धन्ना जी। अगला प्रश्न, निम्न में से किसे पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है? जसनाथ जी, जाम्भो जी, संत माव जी, हड़बू जी। तो निम्न में से किसे पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जाम्भो जी। अगला प्रश्न, राजस्थान के कबीर, राजस्थान के कबीर किसे कहा जाता है? तो देखिए संत मावजी, लालदास जी, दादू दयाल, सुंदरदास। तो राजस्थान के कबीर किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दादू दयाल को। अगला प्रश्न, मीराबाई ने अपना अंतिम समय कहां पर व्यतीत किया था? मेड़ता, उज्जैन, द्वारिका या कुड़की। तो मीराबाई ने अपना अंतिम समय दोस्तों द्वारिका में व्यतीत किया था। अगला प्रश्न, राजस्थान की दूसरी मीरा किसे कहा जाता है? राजस्थान की दूसरी मीरा किसे कहा जाता है? मीराबाई, संत रानाबाई, गौरीबाई, करणी माता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संत रानाबाई को राजस्थान की दूसरी मीरा कहा जाता है। तो ये था दोस्तों आज का अपना मॉडल टेस्ट पेपर एक से लेकर के सौ प्रश्नों का राजस्थान अध्ययन कक्षा दस, यानी राजस्थान का इतिहास एवं कला संस्कृति वाली जो भी नई बुक चलती है उसके सौ प्रश्न थे दोस्तों।
अब करेंगे अपन नेक्स्ट माडल पेपर 2, और ये माडल पेपर आएगा दोस्तों मंगलवार को। कब? मंगलवार को। आज है दोस्तों शुक्रवार, तो 5 दिन का टाइम चाहिए दोस्तों टाइप करने में। 5 दिन तो है ही नहीं, शनिवार, दितवार, सोमवार और मंगल, तो चौथे दिन आ जाएगा दोस्तों। 3 दिन में टाइप होंगे। 101 से लेकर 200 तक अपन प्रश्न करेंगे। अगले दोस्तों 2 या 3 पार्ट आप पढ़ लेना, 2 पार्ट हो चुके हैं इसमें, अगले 2 या 3 पार्ट पढ़ लेना। तो जहाँ तक 100 प्रश्न और बढ़ेंगे 101 से 200 तक वो अपन करेंगे। अपना चैनल है दोस्तों the learner point नाम से, इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।